दोस्तों कैसे हैं आप सब, स्वागत है आप सबका फिर से एक न्यू वैकेंसी के साथ। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं भारतीय कृत्रिम अंग निर्माण निगम यानी artificial limbs manufacturing corporation of India की तरफ से Diploma और बी बी टेक वालों के लिए वैकेंसी आई हुई है। यहाँ पर सिविल और मैकेनिकल इंजीनियर्स एलिजिबल रहेंगे, freshers eligible हैं, आपका कोई भी एग्ज़ाम नहीं होना है, ना तो यहाँ पर आपकी कोई एग्जामिनेशन फीस लगनी है और ऑल ओवर इंडिया के कैंडिडेट यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। और क्या बताया गया है इनके ऑफिशियल नोटिस में, उसमें आगे जाने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और अब तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि सिविल इंजीनियरिंग से संबंधित किसी भी लेटेस्ट जॉब का अपडेट आपसे मिस ना हो। और आप प्रीमियम टाइप जॉब्स के लिए हमारे टेलीग्राम चैनल और व्हाट्सएप ग्रुप को भी ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। हम हैं इनके ऑफिशियल नोटिस पर। नोटिस आपका एलिमको सहायक उत्पादन केंद्र जबलपुर मध्य प्रदेश की तरफ से निकाला गया है। यहाँ पर आप लोगों के लिए अप्रेंटिस के लिए रिक्रूटमेंट निकाली गई है। बात कर लेते हैं आपकी एलिजिबिलिटी के बारे में। तो सबसे पहली पोस्ट यहाँ पर आपकी रहने वाली है मैकेनिकल इंजीनियर्स के लिए। यहाँ पर आपके टेंथ और ट्वेल्थ में मिनिमम पचास प्रतिशत मार्क होने चाहिए और इसी के साथ आपका बी बी टेक होना चाहिए मैकेनिकल इंजीनियरिंग में। ट्रेनिंग पीरियड यहाँ पर आपका वन ईयर का रहेगा। ओबीसी के लिए यहाँ पर एक सीट है, सामान्य वर्ग के लिए एक सीट है। टोटल यहाँ पर मैकेनिकल इंजीनियर्स के लिए दो पोस्टों के लिए वैकेंसी रहने वाली है। अगली वैकेंसी यहाँ रहने वाली है सिविल इंजीनियर्स के लिए। यहाँ पर भी आपके जो है टेंथ और ट्वेल्थ में मिनिमम पचास प्रतिशत मार्क होने चाहिए, बी बी टेक आपका होना चाहिए इन सिविल इंजीनियरिंग में। सिविल इंजीनियर्स के लिए यहाँ पर एक पोस्ट रहने वाली है। अगली वैकेंसी यहाँ पर है मैकेनिकल इंजीनियर्स के लिए। यहाँ पर आपसे टेंथ या ट्वेल्थ में आपके मिनिमम पचास प्रतिशत मार्क हैं और आपने Diploma किया हुआ है मैकेनिकल इंजीनियरिंग से तो आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। सिविल में सिर्फ बी बी टेक वाले अप्लाई कर पाएंगे और मैकेनिकल में यहाँ पर Diploma और बी बी टेक वाले यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। बात कर लेते हैं आपके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में। तो सबसे पहले पॉइंट पर आपको बताया है उम्मीदवार को भारत का नागरिक होना चाहिए, यानी ऑल ओवर इंडिया के कैंडिडेट यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। बात कर लेते हैं आपकी एज लिमिट के बारे में। तो मिनिमम एज यहाँ पर आपकी एटीन ईयर होनी चाहिए और मैक्सिमम एज यहाँ पर आपकी ट्वेंटी फाइव ईयर होनी चाहिए। एज का कट ऑफ आपका यहाँ पर एक जुलाई दो हज़ार बाईस के हिसाब से रहेगा और इसी के साथ यहाँ पर आपको एज पर कैटेगरी के हिसाब से एज रिलैक्सेशन भी मिल जाएगा। यहाँ पर आपके दस और बारह में मिनिमम पचास प्रतिशत मार्क होने चाहिए। इसी के साथ आपने जो भी बी बी टेक या फिर Diploma किया है अलग अलग ब्रांचों में, उनमें भी आपके मिनिमम पचास प्रतिशत मार्क होने चाहिए। अगर आपने इससे पहले कहीं पर भी अप्रेंटिस की है या आप कहीं पर अप्रेंटिस कर रहे हैं या फिर आपके पास एक साल से ज़्यादा का एक्सपीरियंस है तो आप यहाँ पर अप्लाई नहीं कर पाएंगे। और छः नंबर पॉइंट में यहाँ पर आपको बताया है कि उम्मीदवार के पास आयकर विभाग भारत सरकार द्वारा जारी पैन कार्ड होना चाहिए, तो इस चीज़ का भी आपको ध्यान रखना है। ट्रेनिंग पीरियड यहाँ पर आपका वन ईयर का रहेगा।
अब बात कर लेते हैं आपके सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में। तो जो भी आपके बी बी टेक और डिप्लोमा में फाइनल मार्क आए हैं उसके हिसाब से यहाँ पर आपको शॉर्टलिस्ट किया जाएगा। शॉर्टलिस्ट करके यहाँ पर आपको डायरेक्ट इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। अब बात कर लेते हैं how to apply, आप इसके लिए अप्लाई कैसे कर सकते हैं। तो इस पीडीएफ का लिंक आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा, आप वहां से डाउनलोड कर लीजिए। ये रहा आपका एप्लीकेशन फॉर्म। ये वाला एप्लीकेशन फॉर्म आपको पूरा ट्रूली फिल करना है। सबसे पहले यहाँ पर आपको जो है अप्रेंटिसशिप रजिस्ट्रेशन संख्या लिखनी है और उसका फ़ोटोकॉपी भी आपको इसके साथ सबमिट करना है। आपको अपना नाम लिखना है, पिता का नाम, माता का नाम, आपकी डीओबी क्या है। नेक्स्ट आपको यहाँ पर अपना जेंडर सेलेक्ट करना है। नेक्स्ट यहाँ पर आपको अपना आधार कार्ड नंबर लिखना है और इसकी फ़ोटोकॉपी भी आपको इसके साथ में लगानी है। पैन कार्ड नंबर लिखना है, उसकी फ़ोटोकॉपी लगानी है। यहाँ पर आपको अपना फ़ोटो चिपकाना है। आपकी जो भी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है, प्राप्तांक कितने हैं, पूर्ण अंक कितने हैं आपके हाई स्कूल हाई स्कूल में आपको कितने प्रतिशत मार्क प्राप्त हुए, ये चीज़ आपको यहाँ पर लिखनी है। नेक्स्ट आपको यहाँ पर आपने जहाँ से भी बी बी टेक या डिप्लोमा किया है उस संस्थान का आपको यहाँ पर नाम लिखना है। ट्रेड आपको लिखनी है, आपने किससे किया है, सिविल से, मैकेनिकल से। फिर यहाँ पर जो है आपसे आपके सेमेस्टर वाइज जो है पूरा ब्यौरा पूछा गया है, ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पर लिखनी होगी। नेक्स्ट यहाँ पर आपसे आपकी जो है कास्ट पूछी गई है, आप किस कैटेगरी में आते हैं। फिर यहाँ पर आपको जो है अपना एड्रेस लिखना है, पिन कोड वगैरह यहाँ पर आपको पता है पिन कोड जो है अनिवार्य है, ये आपको लिखना है, पिन आपको यहाँ पर लिखनी है। नेक्स्ट यहाँ पर आपसे फ़ोन नंबर मांगे गए हैं, ईमेल आईडी आप जो है और किसी का अपने घर में फ़ोन नंबर दे सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर आपको अपना प्लेस लिखना है, दिनांक लिखना है और इस बॉक्स में आपको साइन करना है। और यहाँ पर आपको एक चीज़ और मेंशन कर रखी है नोट में, उम्मीदवार को सलाह दी जाती है कि वो अप्रेंटिसशिप पोर्टल पर अप्रेंटिस के रूप में पंजीकरण कराए और उस संख्या को आवेदन फॉर्म में दर्शाए। आपको जो है एमएचआरडी पोर्टल पर जाना है, वहाँ पर भी आपको एलिम्को एपीसी में भी आवेदन करना है। ऑनलाइन अप्लाई करने के साथ साथ आपके जितने भी ज़रूरी डॉक्यूमेंट हैं ये बार आपको एप्लीकेशन फॉर्म भरना है और आपको भेज देना है इनके ऑफिशियल एड्रेस पर। लास्ट डेट आपकी यहाँ पर 22 नवंबर है। देख सकते हैं आपको बता रखा है आवेदन पत्र कार्य दिवस में निगम में स्पीड पोस्ट रजिस्टर्ड पोस्ट द्वारा ही स्वीकार किए जाएंगे। कोई भी आवेदन निगम में हस्तगत यानी बाई हैंड या ईमेल से स्वीकार नहीं किया जाएगा। तो जो भी दोस्त हमारे इसके लिए इंटरेस्टेड होते हैं, एलिजिबल होते हैं, आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। तो अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो को पूरा देखने के लिए आप सबका thank you, शुक्रिया। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सिविल इंजीनियरिंग के सबसे ज़्यादा जॉब्स अपडेट पाने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।